स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो नए सेशन में अगर आप भी ITI करना चाहते हैं, आपका कोई साथी ITI करना चाहता है, तो अभी ITI के फॉर्म्स आने शुरू हो गए हैं। जल्दी इनकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो भी स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में ITI Admission के बारे में। राज्य व्यावसायिक प्रशिक्षण परिषद यही वेबसाइट है जहाँ से ITI के एडमिशन के लिए फॉर्म भरे जाते हैं। यूपी में ITI में एडमिशन पूरी तरह से मेरिट के बेसिस पे सिलेक्शन होता है। यहाँ पे आपका किसी भी तरह का यहाँ ऐसा कुछ नहीं कि आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा। जैसे बिहार में देखिए आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है, बट यूपी में आपका जो ITI में एडमिशन होता है वो आपकी टेंथ या कुछ ट्रेड में एट्थ की जो मेरिट होती है उसके बेसिस पे होता है। ठीक है, एट्थ की बेसिस वाले ट्रेड के लिए एट्थ की मेरिट, टेंथ के केस में टेंथ की मेरिट। कुछ ट्रेड ऐसे हैं जिसमें साइंस साइड रिक्वायरमेंट होता है, कुछ ट्रेड ऐसे हैं जिसमें आप नॉर्मल अगर टेंथ पास आउट हैं तब भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चैनल ITI की सारी अपडेट, ITI की एडमिशन, कैसे उसके फॉर्म भरे जाएंगे, ITI की पढ़ाई, ITI की जॉब्स, अप्रेंटिसशिप सभी के लिए डेडिकेटेड है। तो यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को हिट कीजिएगा। यहाँ पे आज देखिए एक निकल कर आया न्यूज़ जो है, ITI में प्रवेश के लिए इसी हफ्ते से होगा आवेदन, सात से इकतीस जुलाई के बीच ऑनलाइन फॉर्म भरने का प्रस्ताव। देखिए एडमिशन का जो डेट था ये इसीलिए इसे फोल्ड किया गया था क्योंकि टेंथ के रिजल्ट नहीं आए थे यूपी बोर्ड के, इस वजह से एडमिशन जो है डिले किया जा रहा था। अभी जो है रिजल्ट्स आ चुके हैं, इसलिए फॉर्म भरने का जो लिंक है वो जल्दी ही ओपन हो जाएगा। एंड यहाँ पे जैसी बात की गई सात जुलाई से आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे अपने मोबाइल फ़ोन से भर सकते हैं, इसका वीडियो जिस दिन से फॉर्म भरा जाएगा उस दिन आपको मिल जाएगा। बस आप एक काम कर सकते हैं कि आप कुछ डॉक्यूमेंट्स अपने रेडी रखिए, जैसे आपका जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट या निवास प्रमाण पत्र होता है वो आप बनवा कर रखिए। आप अपना जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट, वो बनवा कर रखिए। इसके साथ साथ फ़ोटोग्राफ अपना रखिए, सिग्नेचर स्कैन करके रखिए, टेंथ एंड ट्वेल्थ टेंथ की मार्कशीट, ये सब कुछ आप क्या करिए अपने पास पीडीएफ फॉर्मेट में इन सबको रख लीजिए, क्योंकि इन सबको आपको फॉर्म भरते टाइम अपलोड करना पड़ेगा। ठीक है, अब यहाँ पे अगर आ, देखें तो आवेदन के लिए आपको दो दिन का एक और मौका मिलेगा सुधार करने का। अगर आपसे कुछ गलती हो गई है तो जिस दिन आवेदन आ, आप करेंगे उसके अगले दो दिन में आप जो भी आवेदन में अगर कोई ब्यौरा आपको लगे गलत है तो उसे आप सुधार सकते हैं। ये सुविधा पहली बार शुरू की जा रही है क्योंकि पिछले साल क्या हुआ था, नाम, जन्मतिथि ये सब गलत भरने की बहुत बड़ी संख्या में शिकायत मिली थी। आप लोग ध्यान नहीं देते फॉर्म भरते टाइम, या कई बार आप साइबर कैफ़े से फॉर्म भरवाते हैं, आपकी कैटेगरी कुछ होती है, सेलेक्ट वो कुछ कर देता है। कई बार लड़के फिजिकली हैंडीकैप्ड नहीं होते, वहाँ पे फिजिकली हैंडीकैप में यस कर देता है और फिर आपको आरक्षण मिल जाता है उसका, एंड आप एडमिशन के टाइम पे ऐसा कोई सर्टिफिकेट शो नहीं कर पाते हैं। आप जनरल में ईडब्ल्यूएस नहीं होते हैं, कई बार आप ईडब्ल्यूएस सेलेक्ट कर देते हैं, फिर आप दिक्कत होती है आपके एडमिशन में। ये सारी गलतियां आप जो है फॉर्म भरते टाइम मत करिएगा। क्या क्या गलतियां या क्या क्या सावधानी फॉर्म भरने में रखनी है, अगर आप कहेंगे तो उस पर हम एक वीडियो बना देंगे, जिससे कि आपका जब एक बार आप फॉर्म भर देते हैं ना, उसके बाद आप थ्रू आउट एक साल दो साल जो ITI करते हैं उसमें वही डिटेल आपके साथ चलती हैं और बीच में करेक्शन कराना बहुत मुश्किल होता है। तो इस पर एक हम डिटेल्ड वीडियो बना देंगे कि आपको क्या-क्या सावधानी रखनी है, क्या-क्या गलती नहीं करनी है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, प्रदेश के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में ITI में दाखिले की आवेदन प्रक्रिया इसी हफ्ते शुरू हो जाएगी। सात से इकतीस जुलाई तक फॉर्म भरे जाएंगे। ये डेट आगे बढ़ भी सकती है, नहीं भी बढ़ सकती, आप उसका इंतज़ार मत करिएगा, आप लास्ट डेट से पहले फॉर्म भर दीजिएगा। अधिकारियों के अनुसार आवेदन शुल्क में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। S C S T candidate के लिए one fifty rupees and general and O B C candidate के लिए टू फिफ्टी रुपीज़ का यहाँ पे जो आ, आपका फॉर्म भरने का फ़ीस है वो रखा गया है। प्रवेश प्रक्रिया में करीब 304 सरकारी संस्थान और लगभग एक वन पॉइंट टू जीरो लाख और उनतीस सौ निजी संस्थानों की करीब टू पॉइंट सिक्स जीरो लाख, मतलब आप देखेंगे यहाँ पे टोटल जो सीट आ रही निकल के 3.8 लाख आ रही, ठीक है। 3,80,000 सीट पे जो है एडमिशन होंगे, बाकी शासन से जारी प्रवेश नीति के अनुसार ही दाखिले होंगे। अब दाखिले में क्या होता है, आपको अगर आप फॉर्म भरने जाएंगे तो आपको ब्लॉक लेवल का, देन फिर तहसील लेवल का, उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल का, फिर आपको स्टेट लेवल का, इतने तरीके के यहाँ पे क्या मिलते हैं आपको आरक्षण मिलते हैं। अगर आपके ब्लॉक में कोई ITI है वहाँ से आप फॉर्म फिलअप करते हैं तो आपको लिए 25% सीटें वहाँ पे रिजर्व रहती हैं। इसी तरह तहसील का है, डिस्ट्रिक्ट का है, तो इस हिसाब से आप फॉर्म भरिएगा। ये भी गलती आप लोग कई बार करते हैं। सपोज करिए आप किसी एक डिस्ट्रिक्ट से हैं और आप फॉर्म को स्टेट लेवल से अप्लाई कर देते हैं, जबकि आपको करना आप ITI अपने ही डिस्ट्रिक्ट से था। तो अगर आप डिस्ट्रिक्ट वाइज या ब्लॉक वाइज या तहसील वाइज आरक्षण के बेसिस पे अप्लाई करेंगे तो आपके लिए एडमिशन पाना आसान होगा, क्योंकि मेरिट और कट ऑफ वहाँ पे ट्रेड वाइज कम जाती है। तो ये सारी बातों का आपको ध्यान रखना होगा। बाकी ITI के फॉर्म आते ही आपको वीडियो मिल जाएगी। उससे पहले आपको क्या-क्या सावधानियाँ रखनी है फॉर्म भरने में, उसकी वीडियो भी इसी चैनल पे मिल जाएगी। थैंक यू वेरी मच, बने रहेगा चैनल में। बाकी स्टेट में भी जो है फॉर्म आ चुके हैं, कई स्टेट के फॉर्म भरे भी जा रहे हैं, तो आप लोग अपने स्टेट के अकॉर्डिंग वेबसाइट ज़रूर चेक कर लीजिए। अगर आप यूपी के अलावा किसी स्टेट से देख रहे हैं तो सो दैट आप फॉर्म वहाँ पे भी फिलअप कर पाएँ और ITI में एडमिशन ले पाएँ। Thank you very much.